हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रतीक व्यास प्राइस बाबा से, और आज मेरे पास जो फ़ोन्स हैं वो हैं OnePlus 9RT। जी हाँ, सबको यार बड़ा इंटरेस्ट आ रहा था इस फ़ोन में, काफ़ी सही लगता भी है। ये है यार जिसने बढ़िया से एकदम मचा के रखा है, वो है Xiaomi 11T Pro, और यहाँ पर है इसका बड़ा भाई बोल दो या छोटा भाई बोल दो, जी हाँ OnePlus 9। जी हाँ, सो आप देखोगे यार इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आखिर OnePlus 9 और OnePlus 9RT में कौन सा लेना चाहिए, या बोलें कि OnePlus के ऊपर जो Xiaomi 11T Pro है वो भारी पड़ता है या नहीं। सो बिना देर करे let's start the video. So guys, video की शुरुआत आपको पता है यार हम लोग हमेशा बूट टेस्ट से ही करते हैं। सो, सबसे पहले तीनों फ़ोन्स को एक से आते यार हम लोग ना बूट पे लगा देते हैं और फिर पूरा देखेंगे कि कौन जो रूल है वो है कि जो भी पहले लॉक स्क्रीन पे आएगा वो इसका विनर होगा। 1 2 3। सो आप यहाँ पर देखोगे यार तीनों के तीनों जो है एक साथ बूट होना शुरू हो गए। मैं बता दूं तीनों में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 888 प्रोसेसर, 6 nm fabrication पे काम करता है, एड्रीनो 660 आपको तीनों में मिलेगा। सो ये काफ़ी एक्साइटिंग चीज़ हो जाएगी कि यार देखो एक तो ये दोनों फैमिली के फ़ोन है, ये उनको you know ये दोनों मिलकर शायद इसको बीट कर रहे हैं ऐसा, और ये अकेला इनको संभाल रहा है, ये भी ले सकते हैं। लेकिन 888 प्रोसेसर तीनों में है जो कि काफ़ी तगड़ा है। सो अभी आप देखोगे यार तीनों पे अपने अपने जो एनिमेशन, ओके बोलने के पहले विनर हमारे सामने है। जी हाँ, लॉक स्क्रीन पे जो सबसे पहले आया है वो है OnePlus 9RT, उसके बाद आया है OnePlus 9 और फिर आया है Xiaomi 11T Pro। जी हाँ, सो बूट टेस्ट का विनर यार अगर हमसे कोई पूछेगा कौन है तो हम बोलेंगे भाई सिंपल सा है, जो हमारा OnePlus 9RT है वो रहा है। अभी आगे बढ़ते हैं और देखो अभी तो बस बूट टेस्ट ही हुआ है, अभी तो अपना पूरा Speed test जो है वो भी बचा हुआ है और उसमें हम लोग देखते हैं कौन किसे किस तरीके से बीट करता है। तो बूट टेस्ट हो गया, अब शुरुआत करते हैं हमारे Speed test की, जिसमें हम लोगों की एज यूजुअल जो शुरुआत है वो होगी BGMI या बोले हमारे देसी पबजी या बोले पबजी से। सो देखते हैं इसे कौन पहले ओपन करता है। 1 2 3। सो आप यहाँ पर देखोगे यार तीनों ने कहीं ना कहीं थोड़ा सा टाइम लिया गेम को लोड करने में, और अभी यार देखो सबका अपना अपना जो गेम मोड है वो शुरू हो गया। हल्की सी लीड यहाँ पर Mi 10T जो और हल्की सी लीड यहाँ पर Xiaomi 11T Pro के पास है। जी हाँ, एकदम नेक टू नेक जा रहे हैं सारे के सारे, बहुत हल्का सा पीछे OnePlus 9। ओके सो यार देखो काफ़ी क्लियरली ये है जो अपना 11T Pro है, इसने भाई सबसे पहले जो लॉबी में बोले या फिर जो भी बोलते हैं ना, ये जो हमारी लॉबी वाली स्क्रीन थी इसको पहले लाया है, उसके बाद आया है हमारा OnePlus 9RT और उसके बाद सबसे एंड में आया है वो जो है ये रहा हमारा OnePlus 9। सो यहाँ पर यार काफ़ी क्लियरली हमारे पास विनर है। जल्दी से एक बार मैं आपको इनके जो ग्राफिक सेटिंग्स हैं उसके बारे में भी बता दूं। तो यहाँ पर आप देखोगे अगर सो ग्राफिक्स ग्राफिक्स और हमें उम्मीद है देखो सभी में सेम ही होगी, लेकिन एक जो चीज़ आपने ऑलरेडी नोट कर ली होगी कि यहाँ पर आपको वन प्लस में 90 एफ पी एस मिलता है। मैं बता दूँ ये बाय डिफ़ॉल्ट है, मैंने कोई जी एफ एक्स बेंच टूल वगैरह जो अपने सॉरी जो जी एफ एक्स टूल वगैरह होता है वो मैंने कुछ ऐसा नहीं किया है। तो यहाँ पर आपको सीधे से 90 एफ पी एस दिख रहा है। बाकी सब सेटिंग्स में जो है वो आपको सिक्सटी एफ पी एस आप देख सकते हो, लेकिन अल्ट्रा एच डी पे अल्ट्रा यानी कि फोर्टी एफ पी एस रहेगा। पर OnePlus 9 में अभी आपको 90 एफ पी एस का सपोर्ट मिल रहा है। वैसे ही यहाँ पर सिक्सटी एफ पी एस और यहाँ पर भी आप देखोगे तो आपके पास सिक्सटी एफ पी एस ही रहेगा इन दोनों फ़ोन्स में। ऑफकोर्स विद टाइम इनमें भी आ जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। सो ये मैंने आपको ग्राफिक्स के बारे में बता दिया। आप बढ़ते हैं आगे और अभी सेकंड राउंड में आके चेक करेंगे कि ये जो हमने एप्लीकेशंस ओपन की हैं ये ओपन रहती हैं या हट जाती हैं। अब नेक्स्ट बारी आती है कॉल ऑफ ड्यूटी की, देखते हैं इसे कौन पहले ओपन करता है। वन टू थ्री। सो यार अगेन देखो आई थिंक शुरुआत से ही जो लीड है वो 11T Pro ने लेके रखी है अपने पास हल्की सी, लेकिन अभी एकदम नेक टू नेक है। ओके I guess 9RT थोड़ा सा आगे, नहीं एकदम नेक टू नेक जा रहे हैं अभी ये दोनों, और OnePlus 9 बहुत हल्का सा पीछे। ऑटो साइन इन सभी में शुरू हो गया है। एंड तो यार देखो ओके मैं आ, मतलब you know काफ़ी क्लोज था। सो अगर आप बोलोगे भाई विनर कौन है तो वेरी वेरी सिंपल, जो Xiaomi है, जी हाँ, उसने सबसे पहले कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड या बोल दें आधा सेकंड जो है उससे थोड़ा पहले इसने ओपन कर दिया है 11T Pro ने, फिर किया है OnePlus 9RT ने, और सबसे एंड में आया है OnePlus 9, ठीक है। सो ये यहाँ पर भी हो गया। आगे बढ़ जाते हैं। ओके I guess हमारा गेम बंद नहीं हुआ है, इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ और मिनिमाइज, और यहाँ पर भी इसको बंद करते हैं। फ्री फायर को देखते हैं सबसे पहले कौन पहले ओपन करेगा। सो फ्री फायर की तरफ बढ़ते हैं। One two three. So free fire को अगेन देखो यार सबके अपने अपने जो गेम मोड है वो शुरू हो चुके हैं। तो यार देखो टैप टू बिगिन पे अगेन यहाँ पर ही आए, और यहाँ से अगर चेक कर लें एक बार लॉबी में कौन पहले भागता है। सो, यहाँ पर यार लॉबी में सबसे पहले आया, लेकिन टैप टू बिगिन वाले पेज पे अगर हम बोलेंगे तो 11T Pro ही था। सो यार देखो जो अपना गेमिंग सेगमेंट है उसके ऊपर अगर अपन लोग बात कर लें तो भाई यहाँ पर तो कहीं ना कहीं जो आ, अपना 11T Pro है उसने बहुत ही you know अच्छे से अपना दबदबा बना के रखा। कॉल ऑफ ड्यूटी में ऑफकोर्स थोड़ा फ्रैक्शन ऑफ सेकंड से आगे था, लेकिन कहीं ना कहीं इन दोनों ने भी उसको अच्छा you know तगड़ा कॉम्पिटिशन दिया है। अब देखते हैं गैलरी को कि इसे कौन पहले ओपन करता है। वन टू थ्री। सो यहाँ पर आप देखोगे यार सभी ने मतलब you know almost same time पे ही किया है। इसको मैं इस तरीके से एक इमेज है जिसको हम लोग यार सभी को ना इसके अंदर इस तरीके से देखो भी जूम करके छोड़ देते हैं। अभी सेकंड राउंड में आके चेक करेंगे कि क्या ये इमेजेस जूम रहती हैं या हट जाती हैं, ठीक है।
नेक्स्ट बारी आती है क्रोम ब्राउज़र की, देखते हैं इसे कौन पहले ओपन करता है और वेब पेज को लोड करता है। वन टू थ्री सो यहाँ पर यार अगेन देखो सब बराबर ही थे। ऑफकोर्स ये पॉपअप आ गया था, लेकिन उसके बावजूद मैं बोलूँगा ऑलमोस्ट बराबर ही थे। यह है हमारा चैनल जिसको आपको करना है SUBSCRIBE. यहीं पर ही आपको काफ़ी सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। इन सभी फ़ोन्स का गेमिंग वीडियो भी चैनल पे ऑनलाइन है, जाके ज़रूर देखना। आगे बढ़ते हैं, जो लोग करते हैं बिंज वॉचिंग उनके लिए है नेटफ्लिक्स की ये ऐप। वन टू थ्री। सो यहाँ पर आप देखोगे ओके काफ़ी क्लियरली अगर आप देखोगे तो यार इस पर ये कहीं ना कहीं सबसे लेट हुआ है अपने जो 11T Pro है उसमें। अब ये आप बोलोगे इंटरनेट का इशू हो सकता है, नहीं यार, तो तीनों उसमें हो जाता है, कभी कभी कुछ स्लो हो जाते हैं, तो इस पर you know कुछ ऐसा बोलने ऐसा है नहीं। अब देख लेते हैं यार एक बार अपना फ़ोन डायलर कौन पहले ओपन करेगा। One two three. So again यार देखो सबके अपने you know I mean पहले एक टाइम पर था बोलते थे मी अच्छा है, लेकिन अब इन्होंने काफ़ी कुछ इंप्लीमेंट कर दिया और काफ़ी स्मूथ एनिमेशन थे, तो यहाँ पर भी ऐसा कुछ बोलने वाला नहीं, एकदम टाई सा रहेगा नेटफ्लिक्स फ़ोन में। और अब कैमरा ऐप को भी चेक करते हैं। वन टू थ्री। सो यहाँ पर भी यार कुछ नहीं है ऐसा जो कि मेंशन किया जाए कि ये पहल था या बाद में था। सो यार अब देखो Speed test हो गया, लेकिन अपना सेकंड राउंड बचा हुआ है, तो देखते हैं जो एप्लीकेशन हमने ओपन की थी क्या वो बनी हुई है। जी हाँ, आप देखोगे यार जो पबजी है वो तो भाई सभी में जहाँ पर हमने छोड़ा था वही है। वैसे ही कॉल ऑफ ड्यूटी को अगर चेक कर लें तो देखो यार कॉल ऑफ ड्यूटी भी भाई जहाँ पर अपन ने छोड़ा था वहीं वहीं पर है। और जो फ्री फायर है उसको भी यार हमने जहाँ छोड़ा था, तो देखो तीनों फ़ोन ने जो अपने हैवी ऐप्स थी उनको तो भाई बनाए रखा अपने बैकग्राउंड में। जो इमेज जूम थी, जी हाँ आप देखो सभी में जूम है, काफ़ी अच्छी बात है ये। और यहाँ पर जाते हैं तो इसके अलावा तो यार देखो कुछ था नहीं, तो बैकग्राउंड में किसी ने भी एप्लीकेशन किल नहीं करी, ये वाली बात थी। वैसे ही अब एक बार जो हमारा डिस्प्ले टेस्ट है हम लोग वो कर लेते हैं। अब डिस्प्ले टेस्ट की बात करें तो यहाँ पर OnePlus 9 में आपको मिलता है 6.5 इंच का fluid AMOLED display, OnePlus 9RT में 6.62 इंच का AMOLED display और यहाँ पर आपको मिलता है 6.67 इंच का AMOLED display. जी हाँ, तीनों में 120 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको मिल जाएगा। वैसे ही 1100 nits of brightness, 1300 nits of brightness और यहाँ पर 1000 nits of brightness. So display किसका अच्छा है ये तो स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं। मैं बोलूँगा देखो तीनों का ही एकदम बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। पंच होल के ऊपर कहीं ना कहीं अगेन मेरी पर्सनल चॉइस रहेगी कि मैं Xiaomi को बोलूँगा मुझे सेंटर पंच होल ज़्यादा पसंद है। और जो साइज़ वाइज भी अगर आप देखोगे तो वो Xiaomi में ही ज़्यादा सबसे छोटा है, एकदम आप टाइनी आप in as compare to this ये छोटा है, आप काफ़ी क्लियरली देख सकते हो। और सेंटर पंच होल मुझे ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, तो अगेन अगर आप साइड वाले ही प्रेफर करते हो सब टू you, लेकिन साइज़ अगर आप बात करोगे तो वो कहीं ना कहीं Xiaomi का ही जो है छोटा है, जो पंच होल का है। वैसे ही यार डिस्प्ले क्वालिटी जैसा मैंने आपको बताई काफ़ी सही है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं भाई कि डिज़ाइन में यार इतने पैसे दोगे तो बोलोगे भैया कि हाँ यार डिज़ाइन विज़ाइन के बारे में भी तो फिर बात करें। सो यार देखो इन दोनों के डिज़ाइन आ, मतलब जैसे पोर्ट प्लेसमेंट एंड ऑल वो तो एकदम सेम ही है। अभी आते हैं पीछे से देखो दोनों एकदम बढ़िया धांसू दिखते हैं। वैसे ही Xiaomi की बात कर लेते हैं यार, ये भी धांसू दिखता है। पर सबसे अच्छा कौन सा अगर आप मुझसे पूछोगे, again this is my personal वो किया मुझे कहीं ना कहीं OnePlus 9RT ज़्यादा बेटर लगा। पर कलर इसका भी अच्छा है, ये ग्लॉसी ऐसे फिनिश के साथ आता है यहाँ पर। और इसमें आपको ऐसे देखो फिंगरप्रिंट के जो निशान वगैरह है वो कुछ भी नहीं बनेंगे, मैट फिनिश है यहाँ पर। और ये भी आपको ऐसे एक you know matte finish के साथ ही मिलता है। तीनों है बढ़िया। आप देखो ये आपको थोड़ा ऐसे अलग अलग पैटर्न भी देगा, ये आपको ब्लैक में एकदम you know classy सा लुक दे रहा है और ये इसका कलर यार ऑलरेडी अच्छा है ही, जो हमने पहले भी देखा है, ठीक है। प्लेसमेंट की अगर हम लोग अभी आगे चलो आगे बात करेंगे कैमरा प्लेसमेंट के ऊपर। राइट स्पाइन पे अगर बात करें तो आप देखो पावर बटन मिलेगा आपको, फिंगरप्रिंट सेंसर इसका यहाँ पर है, इसमें यहाँ पर आपको पावर बटन मिलेगा, अलर्ट स्लाइडर यहाँ पर मिलता है, इसमें भी आपको मिल जाएगा इस साइड पे अलर्ट स्लाइडर। लेकिन वॉल्यूम रॉकर्स की बात कर लें तो इसमें देखो, इसमें एकदम नीट एंड क्लीन है, इसमें वॉल्यूम रॉकर्स आपको इधर ही देखने को मिलेंगे। वैसे ही यहाँ पर अगर आप देखोगे सो राइट स्पाइन पे यहाँ पर पावर बटन और अलर्ट स्लाइडर और यहाँ पर आपको वॉल्यूम रॉकर्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यार पीछे की, जो ऊपर की तरफ आप यहाँ पर आईआर ब्लास्टर आपको मिलेगा, इन दोनों में आपको आईआर ब्लास्टर नहीं मिलता है। और नीचे USB type C, USB type C, SIM tray and speaker grills आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पर, ठीक है। अब जो मैं बोल रहा था यार कि अपन लोग you know camera के ऊपर भी बात कर ही लेते हैं। सो आप देखो प्लेसमेंट वाइज इन दोनों की ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है, एकदम वही बॉक्स इसमें भी आपको ऐसी मिलेगी, लेकिन जो डिफरेंस है वो भैया इसका कैमरा में आप हाथ नहीं पकड़ पाओगे। 108, 8 और 5 मेगापिक्सल का कैमरा, 50, 16 एंड 2 एंड 48, 50 एंड 2। जी हाँ, आप देख लो यहाँ पर जो कैमरा है भाई वो तो आपको कहीं ना कहीं जो Xiaomi का है वही बढ़िया लगेगा। जो सेकंड है यानी कि 50 मेगापिक्सल का, इसमें आपको वाइड एंगल मिलता है, इसमें 16 मेगापिक्सल का वाइड एंगल मिलता है और इसमें 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल मिलता है। वैसे इसमें 5 मेगापिक्सल टेली मैक्रो सेंसर है, यहाँ पर मैक्रो है और यहाँ पर आपको मोनो सेंसर मिलेगा। फ्रंट में जो हम एक छोटे से पंच होल के ऊपर बात कर रहे थे, जी हाँ, वो है 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, यहाँ पर भी आपको मिल जाता है 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और यहाँ पर भी आपको मिल जाता है 16 मेगापिक्सल का ही फ्रंट कैमरा। जी हाँ, ये जो सेंटर में पंच होल है और यहाँ पर जो साइड में है उसमें, तो ये भी मैंने आपको बता दिया। बैटरी की बात कर लें तो भैया यहाँ पर अगेन यार Xiaomi के पास काफ़ी काफ़ी ज़्यादा एज है। ऐसा मैंने क्यों बोला, चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी यहाँ पर है, 4500 यहाँ पर है, सॉरी my bad. और यहाँ पर जो नेक्स्ट है इसमें आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, लेकिन आप बोलोगे पाँच सौ एम एच से क्या फ़र्क पड़ेगा, लेकिन नहीं यार, इसमें आपको 120 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। 15 मिनट में फ़ोन फुल चार्ज, वैसे तो 18 मिनट में होता है, जो मेरा चार्जिंग टेस्ट है आप देख सकते हो उसको जाके, ठीक है, ऐसा कंपनी ने बोला। ये 65 का जो वॉट है उस फास्ट चार्जिंग के साथ है और ये भी सेम 65 के साथ ही है। सो, यहाँ पर आप देखो बैटरी बता दी, कैमरा बता दिया, डिज़ाइन बता दिया, Speed test, बूट टेस्ट सब बता दिया। अब आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको इन तीनों में से सबसे अच्छा फ़ोन कौन सा लगा, ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। This is Prateek Vyas from Pricebaba. Thanks for watching.